Hello and welcome students. Now let's start VI characteristic of SCR. Uh, हम लोग लास्ट क्लास में पढ़े थे कि दो तरह का वर्किंग होता है, forward blocking mode and forward conduction mode. जो फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड था उसमें क्या कर रहे थे, गेट पर हम लोग क्या कर रहे थे, गेट को ओपन सर्किट रख रहे थे, और फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में हम लोग गेट पर, आ, गेट को एज अ क्लोज सर्किट रख रहे थे, जहाँ से हम लोग धीरे धीरे करंट क्या कर रहे थे, सप्लाई कर रहे थे। तो जो हम लोग, अ, ये जो characteristic पढ़ते हैं तो characteristic में जो होता है वो ग्राफ जो बनता है हमारा आई ए और वी ए के रिप्रेजेंट में बनता है। I A is called, uh, voltage, uh, anode current and, uh, V A is anode voltage. तो हम लोग जो पहले, अ, पहले, अ, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड, अ, में देखे थे उसमें क्या कर रहे थे, गेट क्या अप्लाई नहीं करते हैं, गेट अप्लाई नहीं करते हैं फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में जो पहले, पहले वाले में थे। और जिस, जिस टाइम गेट, जिस टाइम गेट करंट ज़ीरो होता है तो उस टाइम, उस टाइम, अ, अगर एनोड वोल्टेज को थोड़ा थोड़ा बढ़ाते हैं तो थोड़ा थोड़ा लीकेज करंट फ्लो होने लगता है, फ्लो होने लगता है। और पर उस, अ, एक टाइम ऐसा आता है कि, अ, मतलब, अ, जो जंक्शन होता है, जो जंक्शन जे टू पर हम लोग देखते थे कि क्या क्या होता है, ब्रेकडाउन, अ, ब्रेकडाउन हो जाता है, ब्रेकडाउन ओवर हो जाता है और क्या करता है उसमें बहुत ज़्यादा करंट, अ, इनॉर्मस करंट फ्लो करने लगता है। ठीक है, जो इनॉर्मस करंट, ये देखिए करंट यहाँ फ्लो करने लगा, तो ये क्या हुआ, forward conduction mode is called on state, इसको ऑन स्टेट करते हैं। और जब क-, गेट, जो, जो गेट होता है, गेट अप्लाई कर देते हैं तो फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में हम लोग देखते हैं कि जैसे जैसे, अ, गेट करंट बढ़ाएँगे वैसे वैसे ब्रेक ओवर वोल्टेज, अ, कम होता है। वैसे वैसे, अ, देखिए यहाँ से वोल्टेज जैसे जैसे हम लोग क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क-, जो गेट, गेट पर अप्लाई कर रहे हैं, वोल्ट अप्लाई कर रहे हैं, तो उसमें क्या करते हैं, करंट जो गेट करंट का धीरे धीरे बढ़ाते हैं तो वैसे वैसे ब्रेक ओवर वोल्टेज कम होता जाता है। देखिए पहले आई जी वन था, आई जी टू था, आई जी थ्री था, at last, I G naught हो गया। तो I G one is greater than I G two and, I G two is greater than I G three and, I G naught, आपका हो गया सबसे लिस्ट पॉइंट पर इसका हो गया, ठीक है, जिस, अ, जो कि फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड है। अ, अब अगर, अ, अ, अब ऐसे अगर देखा जाए कि जैसे कि, अ, ब्रेकडाउन होता है तो क्या कहता है, बहुत ज़्यादा करंट फ्लो करने लगता है। इससे हमें पता चलता है कि गेट करंट, गेट करंट जो हो रहा है वो फ्लो, अ, फ्लो करने लगा। देखिए ये यहाँ देखिए, यहाँ से देखिए ऐसे गेट यहाँ से जैसे जो होता है कि, कि ब्रेकडाउन हो रहा है तो उसमें क्या कहता है, बहुत ज़्यादा करंट फ्लो होने लगता है। हम लोगों ने देखा है ना, अ, जो ब्रेक, अ, फॉरवर्ड, अ, कंडक्शन में, अ, सेकेंड जो फिगर था ये वाला, जिसमें हम लोग क्या कर रहे थे, यहाँ जो क्या कर रहे थे, यहाँ से करंट फ्लो होने लगता है, बहुत ज़्यादा करंट फ्लो होने लगता है। तो देखिए फॉरवर्ड यहाँ से करंट फ्लो होने लगा, तो फ्लो, अ, होने लगा। तो देखिए एक पॉइंट ऐसा हुआ जिस पर यहाँ से देखिए कुछ, अ, आई जी वन पर पहले हो गया, फिर आई जी टू पर, अ, हुआ, फिर आई दिस, इस तरह कुछ इस तरह का पॉइंट बना, आई जी नोट तक, अ, रहा, जिस, अ, जो आई जी नोट हमारा ब्रेक, अ, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड, अ, का जो एक, अ, पॉइंट हो गया वो हो गया। अ, इससे अगर रिवर्स में अगर देखा जाए तो रिवर्स में हम लोग देखते हैं कि जो जो रिवर्स में जो नेगेटिव होता है एनोड होता है, हम लोग एनोड को क्या करते हैं, रिवर्स में क्या करते हैं, नेगेटिव में एनोड एनोड को नेगेटिव से कनेक्ट करते हैं और जो कैथोड होता है हम लोग उसको पॉजिटिव से कनेक्ट करते हैं। तो जो ये डायोड की जो ये क्या करता है, एक डायोड की तरह बिहेव करने लगता है। और डायोड में क्या करता है, और डायोड में हमें पता है कि थोड़ा सा भी अगर leakage current leakage current flow होने लगा कर फ्लो होने लगता है तो क्या करता है, एक टाइम पर जो ब्रेकडाउन होता है, ब्रेकडाउन होने लगता है और बहुत ज़्यादा करंट, देखिए बहुत ज़्यादा करंट फ्लो होने लगता है, फ्लो कर देता है। जैसे हुआ, अब धीरे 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 लीकेज करंट फ्लो हो रहा है, लीकेज करंट फ्लो हो रहा है बहुत धीरे धीरे, और एक पॉइंट एक ऐसा आएगा जहाँ से ब्रेकडाउन भी बी आर हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा और उसके कारण से इनॉर्मस करंट फ्लो करने लगेगा सडनली। रिवर्स में बहुत ज़्यादा करंट फ्लो में होता है। इससे पता हमें चलता है कि डायोड में जो रिवर्स में क्या होता है, डायोड की तरफ भी ये एक डायोड की तरह बिहेव करता है और जो फॉरवर्ड में होता है, जो फॉरवर्ड में हम लोग देखते हैं क्या कर रहा है, चेंजिंग आ रहा है। इसमें क्या करता है, चेंजिंग आ रहा है, anode current, anode current, anode current क्या करता है, एनोड करंट को गेट कंट्रोल करता है। क्या करता है, गेट कंट्रोल करता है। देखिए आई जी वन है ना, इस तरह गेट कंट्रोल करता है। तो इससे यहाँ यही एस सी आर का फ़ायदा होता है। जो जब पर यहाँ एस सी आर का फ़ायदा होता है कि जब एक टर्न ऑन हो जाता है तो क्या करता है, ये अपनी मर्जी से टर्न ऑन तो हो जाता है, करंट और वोल्टेज को टर्न ऑन होके क्या करता है, कंट्रोल कर सकता है, कंट्रोल करता है। टर्न ऑन होता है जिससे अपनी मर्जी से टर्न ऑन होके क्या करता है, करंट और वोल्टेज को कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ पर हम लोग हम लोग। पर यहाँ एक डिमेरिट भी होता है कि जो हम लोग पढ़े थे कि जो टर्न ऑन हो जाता है तो टर्न ऑफ करने में प्रॉब्लम हो जाता है, तो वो भी टर्न ऑफ कैसे किया जाता है तो वो भी पढ़ेंगे टर्न ऑफ कैसे होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ एक पॉइंट आता है जहाँ पर टर्न ऑन हो जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ हम लोग देखते हैं कि I G one greater than I G two greater than I G three greater than I G naught. तो जो देखिए अब इसमें हम लोग एक पढ़ते हैं, इसमें जो रेटिंग इसकी पढ़ते हैं तो रेटिंग हमारे पास है, रेटिंग क्या है, latching, latching current I L, it is the minimum on current, on current, on state current required to maintain S C R is on state after gate drive has been removed. जो क्या करता है, जिस मिनिमम पॉइंट पर देखिए यहाँ एक मिनिमम पॉइंट है, देखिए ये लेचिंग करंट है जिसे हम लोग I L से रिप्रेजेंट करते हैं, ये एक मिनिमम पॉइंट है जिस पर क्या कर रहा है, एस सी आर हमारा क्या हो रहा है, ऑन हो जा रहा है। यहाँ पर ऑन हो जाता है इस पॉइंट पर, देखिए इससे हो जाता है, यहाँ से एक ऑन हो जाना है, ऑन स्टेट होता है, यहाँ तक ऑन स्टेट में चला जाता है, तो ये होता है हमारा I L इसे कहते हैं। नेक्स्ट होल्डिंग करंट, हमें पता है कि देखिए हमें पता है कि एस सी आर को एक बार अगर टर्न कर देते हैं तो टर्न ऑफ करने में टर्न ऑफ हम लोग नहीं कर सकते। तो अगर एनोड करंट को, को क्या करते हैं हम लोग धीरे धीरे कम करते हैं, एनोड करंट को क्या करते हैं हम लोग धीरे धीरे कम कर, करते हैं। तो एक पॉइंट ऐसा आता है जिस पर क्या करता है कर, ए, मतलब, मतलब एक पॉइंट पर ऐसा आएगा उसकी इसकी जो वैल्यू होगा वो करंट की वैल्यू इतनी नीचे चला जाता है, मतलब करंट इतना नीचे चला जाता है कि एस सी आर अब बंद होने लगता है।
एक पॉइंट ऐसा आएगा जिस एक मिनिमम पॉइंट आता है जिस पर एस क्या होता है, बंद होने लगता है। तो वो जो मिनिमम पॉइंट होता है वो हमारा होल्डिंग करंट कहलाता है, इस जिसे हम लोग I S से रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए this is the minimum value of the of anode current below which S C R stops conducting and turn off. देखिए जहाँ पर टर्न ऑफ हो जाता है एक ऐसा पॉइंट पर जिससे हम लोग होल्डिंग करंट कहते हैं। Next turn on and turn off rating. तो टर्न ऑन रेटिंग क्या होता है? टर्न ऑन रेटिंग जब क्या करता है, गेट जब गेट हम लोग अप्लाई करते हैं तो उस टाइम पर क्या करता है, जब एनोड करंट 90% पर पहुँच गया, 90% पर पहुँच जाता है एनोड करंट हमारा, तो फाइनल वैल्यू फाइनल वैल्यू के फाइनल वैल्यू उस टाइम क्या करता है, क्या करता है, फाइनल वैल्यू जो फाइनल वैल्यू का जो होता है ना, जो फाइनल जो हम लोग क्या करते हैं, देखिए जब गेट अप्लाई करते हैं तो उस टाइम क्या होता है, एनोड करंट होता है जो 90% पर पहुँच जाता है, किसके रिस्पेक्ट में, जो फाइनल वैल्यू होता है, फाइनल वैल्यू के रिस्पेक्ट में 90% पर एनोड करंट पहुँच जाता है। तो वो जो टाइम इंटरवल होता है, मतलब मतलब 90% पर पहुँचने तक, तो वो क्या कहलाता है, टर्न ऑन। देखिए the turn on is turn on time is the time interval between the instant uh, at which gate in, uh, gate uh, signal is applied and instant at which the on state current reaches 90% 90% of its final value. Turn off uh, and turn off. Turn off time is the uh, turn time interval between the instant at which anode current goes zero or negative and device re-agains its forward uh, forward blocking mode. जो टर्न ऑफ होता है वो क्या करता है, जब एनोड करंट जीरो पर पहुँच जाता है तो जंक्शन में कुछ चार्ज कैरियर रह जाता है और डिवाइस क्या करता है, देखिए डिवाइस क्या करता है, री अगेन दोबारा क्या करता है, दोबारा फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में चला जाता है। मतलब जब करंट जीरो हो जाए तो S C R forward blocking mode में आ जाता है और जो ये टाइम होता है, ये टाइम इंटरवल होता है, वो क्या कहलाता है, वो टर्न ऑफ टाइम। देखिए D by D T D T ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। It is the maximum allowable rate of rise of anode to cathode current without any damage और harm to an S C R. इसमें एक बार क्या करता है, एक मैक्सिमम मैक्सिमम पर मैक्सिमम पर कितना एनोड करंट बढ़ा सकते हैं और कि ये झेल पाए। मतलब देखिए एक, एक, एक ऐसा पॉइंट आएगा जो जहाँ पर आप मैक्सिमम पॉइंट होता है जहाँ पर जहाँ तक ये झेल सकता है। इसके बाद अगर दिए तो करंट ये क्या करता है, जल जाता है, ये ख़राब हो जाता है। तो एक मैक्सिमम पॉइंट जो होता है वही हमारा डी बाई डी टी होता है, उसको रिप्रेजेंट करते हैं। Forward D V upon D T rating.
जब एनोड को, जब एनोड टू कैथोड को जो वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं, कर रहे होते हैं तो, तो आ, क्या करता है, क्योंकि यहाँ ओपन सर्किट था, क्योंकि यहाँ ओपन सर्किट होता है, जो एनोड टू कैथोड को हम लोग करंट वोल्टेज जो अप्लाई करते हैं तो वहाँ क्या करता है, ओपन सर्किट की तरह वहाँ उस समय बिहेव करता है। तो सडनली क्या करता है, अगर बहुत ज़्यादा वोल्टेज देने से एस सी आर, मतलब क्या करता है, अगर बहुत ज़्यादा अगर वोल्टेज को दे दिया जाए तो एस सी आर क्या होगा, हमारा जल जाएगा। तो एनोड जो एनोड टू कैथोड वोल्टेज दे रहे हैं तो उसका एक मैक्सिमम रेट होता है। तो जो मैक्सिमम रेट होता है वो क्या होता है हमारा one to one point four volt होता है। It is this is the voltage drop between anode and cathode which specified junctions temperature and on state forward current. Uh, generally this value is the in is in the order of 1 to 1.55 volt. जो इसकी एक मैक्सिमम पॉइंट होती है जहाँ पर ये, जहाँ तक ये झेल सकता है वन, एक से एक दशमलव पाँच वोल्ट तक। नेक्स्ट देखिए, ये भी, इसमें भी कुछ रेटिंग है हमारा, यहाँ भी कुछ रेटिंग है। यहाँ, यहाँ देखिए जिससे रेटिंग होता है कौन कौन सा है rating, peak working, peak working forward blocking voltage, जिसे हम लोग वी डी डब्ल्यू एम से, वी डी डब्ल्यू एम से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे यहाँ देखिए इसमें क्या है, पीक वोल्टेज जो रिपीट हो रहा है, रिपीट कर रहा है, उसे कहते हैं peak working, peak working forward blocking voltage. देखिए ये देखिए रिपीट कर रहा है, तो रिपीट कर रहा है तो जो उसको कर रहे हैं peak peak working forward blocking, peak repetitive forward, forward blocking voltage, जिसे हम लोग V V D D R M से हम लोग करते हैं, वी डी आर एम से। देखिए तो ये क्या होता है, इसमें, इसमें क्या कहते हैं, जैसे वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ क्या करता है, एक मैक्सिमम पॉइंट पर रिपीट हो रहा होता है, मैक्सिमम पॉइंट रिपीट कर रहा है, मतलब ये बार बार आएगा, ये ऐसा बार बार आता है। तो जो मैक्सिमम पॉइंट पर मैक्सिमम पॉइंट रिपीट करता है, मैक्सिमम बार बार रिपीट करता है, तो उसे हम लोग क्या करते हैं, repetitive forward, peak repetitive forward blocking voltage. Next peak non repetitive और surge forward blocking voltage V D S M. जो देखिए ये हुआ वी डी एस एम, जिसमें अब जैसे एक होता है क्या, मतलब एक ऐसा पीक आता है, एक ऐसा पीक पॉइंट आता है जिसमें बहुत सारे, जो कि बहुत सारे साइकिल में एक बार आता है, मतलब ये नहीं कि तुरंत तुरंत। देखिए ये जो साइकिल है, देखिए ये कितना होगा, एक साइकिल दो साइकिल में, मतलब ये एक बार आ रहा है। देखिए एक, एक पीक पॉइंट, तो ये जो पीक पॉइंट एक बार आ रहा है तो इसी को हम लोग कहते हैं पीक नॉन रिपीटेटिव सर्ज। इसे सर्ज भी कहा था, कहा जाता है। देखिए ये जो होता है पीक पॉइंट, इसे सर्ज भी कहा जाता है। तो सर्ज फॉरवर्डिंग वोल्टेज, जिसे हम लोग डी एस एम से रिप्रेजेंट करते हैं, वी डी एस एम से।
पीक रिपीटेटिव रिवर्स वोल्टेज जिसे वी आर आर एम से रिप्रेजेंट किया जाता है। ये क्या कहते हैं, जो डी आर एम होता है, देखिए डी आर एम है उसका क्या करता है, अपोजिट है। देखिए क्या करता है, अपोजिट है। डी आर एम में जिस तरह मैक्सिमम पॉइंट पर मैक्सिमम बार रिपीट हो रहा था, तो इसी तरह क्या, क्या करता है, ये भी मैक्सिमम बार ये होता है, रिपीट होता है आर आर एम। देखिए peak working reverse voltage V V R W M, तो जो मैक्सिमम होता है, जो मतलब इसमें क्या करता है, नेगेटिव पॉइंट पर मैक्सिमम कितना जा रहा है, जे आर डब्ल्यू एम, जैसे आर डब्ल्यू एम ये मैक्सिमम कितना जा रहा है, तो इसे हम लोग कहते हैं, इस पॉइंट को, इस सर्ज को कहते हैं peak non repetitive surge, peak non repetitive और सर्ज रिवर्स वोल्टेज। जैसे हम लोग क्या अभी पढ़े, peak non repetitive for surge forward blocking voltage, जो ये फॉरवर्ड ब्लॉकिंग में होता है वही उसी तरह अपोजिट में रिवर्स में भी होता है। कि ये कि, कि देखिए इसमें फॉरवर्ड में क्या हो रहा था, मैक्सिमम साइकिल में एक बार आ रहा था, उसी तरह नेगेटिव में भी क्या आएगा, मैक्सिमम साइकिल में एक बार आएगा ये पीक इन नेगेटिव साइड में, तो वो उसे जिसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं वी आर एस एम, ठीक है। इसकी Application देखा जाए तो Application क्या है, application S C R mainly used in device where the control of high power possibly coupled with high voltage is demanded. The operation makes them suitable for use to use in medium to high voltage AC power control applications such, uh, such as lamp damping, power regulator and motor control. इसमें हम लोग क्या करते हैं, मैक्सिमम जहाँ पावर का यूज़ किया जाए, जहाँ भी मैक्सिमम पावर का यूज़ करते हैं तो वहाँ हम लोग एस सी आर को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल क्या करते हैं, पावर रेगुलेटर में, मोटर कंट्रोल में, आ, मोटर कंट्रोल में यूज़ करते हैं पावर जैसे, और हम लोग क्या करते हैं ये यहाँ फैक्ट्री में जैसे इंडस्ट्रियल एरिया में भी यूज़ किया जाता है। तो देखिए और नेक्स्ट क्या होता है, S C R and similar device, S C R and similar device are used for rectification of high power AC in H V D C power transmission. ये देखिए हाई पावर, जैसे एसी में हमारे पास हाई पावर का यूज़ होता है ना, तो वहाँ भी हम लोग एस सी आर को यूज़ किया जाता है in H V D C power transmission के लिए। There are, there are also use in control of welding machine. Welding machine हम लोगों को पता है कि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पावर का यूजेज होता है, तो वहाँ भी हम लोग क्या करते हैं, एस सी आर को यूज़ करते हैं। तो हम लोग इस तरह से हम लोग ये कह सभी, कह भी सकते हैं कि जहाँ ज़्यादा पावर का यूज़ करते हैं तो हम लोग उस वहाँ पर एस सी आर को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ एस सी आर आपका एंड होता है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, bye, thank you.